हेलो दोस्तों कैसे हो सब आप लोग उम्मीद करता हूं अच्छी होंगे देखो यह है हमारी टीसरी ट्रिप जो आप लोगों के सामने हम दिखा रहे हैं बहुत अच्छी ट्रिप है हमारी यह हम बस से यहां से होके बुजर रहे थे सुबा के लगबग साथ से साथ वाड़ साथ बजे का समय था जब हम यहां से निगले तो अच्छा वीव लग रहा था देखने के लिए अप लिए अच्छा वीव लग रहा था अब दोस्तों क्या बताएं आपको बस रुख जाती ना तो पसंद से आपके लिए बहुत ही सोल में लाइटीस उवीदा नहीं हैं यहां पर तब लोग पैनल स ही काम चलाते है अपने गणों में रोजनी करने के लिए सोलर पैनल लगा रखे हैं सब लोगों ने और खिसी के पाद अपके माकान नहीं है या पर सब छपर खकर के माकान हैं और बस हमारी गुजर रही है बहुत थेजी से चड़ रही है पहाडों जाकर दिखाएंगा अमा आप लोगों को कितना अच्छा व्यू लगेगा कंटिन्यू हमारे विलोग में बने रहना बस दोस्तों आप से एक ही रिक्वेट है वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में वीडियो को सेयर करें और कमेंट करना जरूर पूर न भूलें बिब्बूल दोस्तों और सब्सक्राइबर के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद एक बैल आइकन प्रेस करना चाहिए ताकि हम ऐसी अच्छे विलोग आप लोगे डालते रहेंगे और इसे आप लेखते रहेंगे बने ने रहना कंटीनु हमारे लोग में देखो कितनी गहरी खाई हो चुकी है बस बराबर उपर चड़ रही है पहाड़ों के बहुत तेजी के साथ है है अभी नहीं दोस्तोव अभी तो लगवक तीन सो से चार उस पुट गहराई हैं योगी तो अभी देखना आप लगवक एख़ाई के वहाँ है वहाँ दिखाई देगी inside और से अप लोग को चोटीफी दूडगेगी ये देखने में कितना अच्छा भी हुए दोस्तों देखो पारक जाने का बहुत अच्छा मन करता है हमारा कुमने का देखो कितनी अच्छी लग रही है फिंगा नदीद ऐसा आती हुई बड़े ही अच्छी बहुत सुन्दर ना जा रहा दोस्तों ये देखो बहुत अच्छा मन लग रहा था यहां पर कास के बस रुख पाती लेकिन दोस्तों यहां पर बस नहीं रुखती है पहाड़ी शेत्र में जाने के बाद क्योंकि डर रहता है पहाड़ी लोग कहीं अटैक ना कर दें बस पो लूट ना ले में इसलिए बस वाला पोई भी देखो कितने उच्छी उच्छे पहाड़ है बस नहीं रोकती है सारे सारे लोग गाड़ियों के सीशे लगा कर चलते हैं आपर कोई भी सीशा ने खोलता ताकि डर रहता कर अब पर उपर से घर गिर ना जाए तो यहां पर निर्मान कार्य भी चल रहा है देखो दोस्तों कितना अच्छा वियू है अगर फाई की गहरा है दोस्तों देखते रहे ना आप बढ़ती जाएगी बहुत गहरी फाई हो जाएगी बहुत गहरे बहुत उंचाई पर पहुंच जाँगे हम पहाड़ों के प्रकुल लाट उंच चोटी पर से होगा बस बुज लिए लेकिन बस ने रुप आई बस वालों ने बोल दिया था अगर तुम ने यह जंगल में भूमने जाना है तो वह पैदा लिए अपनी सवारी से जाना होगा लेकिन बाइदा वे दोस्तों हमारे पास अपनी सवारी नहीं थी उतलिए हम रुप नहीं पाए देखो हम अपने करम कपले लेकर नहीं गए थे हम अपने को मैसूद करना पड़ा बर्दास करना पड़ा बहुस समय तक लगबग एक से डिड़ गंटे बस हमारी जो पहाड़ों के बीच हुजी रही है कैसा लग रहा है आप लोगों को हमारा आप लोग दोस्तों कमेंट प्यरों करना हमारे पास में बस की हाइट बस की बस चड़ती जारी है चड़ती जारी है दोस्तों बहुत उपर पहुंच चुकी है बस यह देखो आप गहराई खाई की गहराई देखो आप दोस्तों कितिक गहरी खाई हो चुकी है गहराई बहुत बढ़ गई बस उपर बहुत उपर मौट चुकी है कितना अच्छा वियू है यहां का देखो सड़क में गड़ा होने के बज़े से परिवेन विवाग ने दो करमचारी भीज़ कर सड़क के गड़े लेवल करा रहे हैं ताकि बस या किसी सवारी को आते जाते जिखका नहां लगे जिससे हमें डिश्टा फिल ना हो देखो दोस्तो कितना अच्छा वियू है बस क्योंकर बहुत दीमी दीमे चल रही थी चड़नी पा रही थी यहां पर बहुत ज़्यादा उंचा ही में पहुंचने वाली है बस ना इलिए दीमी दीमे चल रही थी चड़नी पा रही थी बस इतनी हाइट पर पहुंच चुके रहे हैं दोस्तों हम यह देखो दोस्तों कितना अच्छा भी हुआ है आखा बहुत इच्छा नजा रहा देखे हैं हम जा रहे हैं अपनी ट्रिक्स पूरी करने के लिए दोस्तों इस समय बस जो बिल्कुल चोटी की लाश्ट टॉपी पर पहुंच चुकी है बिल्कुल लाश्ट चोटी पर देखो चोटी चोटी दीखर लगया पहाड और जब हम जब नीशे बसती तो बहुत उंच्छे पहाड दीख रहे थे यहाँ पर वियू देखो आप इतना अच्छे है यहाली है यहाँ पर देखो लाश्ट चोटी पर पहुंच चुकी है बिल्कुल बस अब यहाँ तर पहाड़ जाएंगे खतम बस उतरेगी नीचे थोड़े देर बार में बस नीचे उतरनी शुक्त हो जाएगी यह देखो यहाँ पर अन्रमारखार भी जगए जगए चल रहा है अब ब्रकुल लाश्ट चोटी पर बस पहुंच चुकी है आप यहाँ तर पहाड़ भी देखो आप देख रहोंगे कैमरे में पहाड़ भी नहीं दिखाई देरे जादे देखो कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर कितना संदर देश्चे है देखो अब जो है पहाड़ हो चुके फटम पहाड़ देखने बंद हो गए न सब क्योंकि हम सब्सक्राओ उपर पहुंच चुके हैं अब बस जो तुम्री देर में नीचे उत्राईगी देखो पहाड़ों की उच्छा ही कम हो चुकी है और यहां से दोस्तों कहते हैं बादल कहां से बनते हैं पहाड़ों की गैस निकलती है उनसे ही बादल बनते हैं एक्टम बादल बन जाते हैं यहां पर देखो रास्ते में पढ़ता है हनुमान जी का मंदिर हम यहां हनुमान रहे देखो दोस्तों गाड़ी हीट हो गई यह वाली गाड़ी हीट हो गई थी क्योंकि बस चलता जलता धीमी पड़ गई थी तो गाड़ी तो हीट होई जाती छोटी गाड़ी है इतनी उचाई पर आये हैं हम लोग अब यहां पर पड़ता एक बोर्डर चोटा सा यह आगया बोर्डर आप देखो बोर्डर कितना अच्छा लग जाए द्रिश्चे यहां का बोर्डर का भी सीमा प्रारम्ब हो चुकिए दूसरी दिस्की हम एंटर कर चुके हैं अब दूसरी जगा यह देखो चोटी बनी कमेंट करके बताईए आप उनकोन गुजरा है यहां से आप दोस्कों दीरे दीरे बस आ रही है नीचे और देखो कितना अच्छा व्यू लग रहा है बोर्डर का बहुत अच्छा बना रहा है बस नीचे आनी शुरू हो चुकिए देखो आपको देख रहा होगा अब आच रहे हम बनों में अब बस गुजर रही है बनों से होका इतना अच्छा व्यू है यहां का बनों का भी बहुत अच्छा सुंदर बन थे पेड़ बहुत बहुत उंचे थे यहां से हम गुजर रहे हैं बहुत अच्छा व्यू लग रहा था देखने में वनों का यहां पर जंगली जानवर भी आ जाते हैं कई जगे बोर्ड मिले थे ऐलिफेंट ऐलिफेंट फॉर एक्टिन कई जगे बोर्ड मिले थे दोत को बहुत अच्छा व्यू रहे हैं आप अभी और दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सस्क्राइब करें और कमेंट करना बिल्गुल ना भूलें दोस्तों और जादे से जादे अपने दोस्तों के पास पर सेयर करें वीडियो को क्या संदर न जा रहा है आका यह अब हम बनों से क्रोथ होके पहला गाउं पढ़ता है पहाड ही खतम होता ही पहले यह सबसे पहला गाउं पढ़ेगा यहाँ पर यह जो हवेली है यह राजाओ के जमाने की हवेली है यहाँ के हमने पूछी थी तो राज़ाओं के जमाने की हवेली बताई थी ये बहुत पुरानी हवेली है ये पढ़ता है पहला गाउं इस गाउं से होके बस अब गुजरेगी अब पहुँच चुके हैं आगे बनों से निकल रहे हैं द्वारा बनों से होती जा रही है बस बहुत अच्छा भी हुए दोस्तों यहां का भी ये देखो और अब हम आच चुकी हैं सहर में ये पढ़ा हमें चोक इस चोक से होके बस गुजरेगी अब आपको दिखाते हैं हम जा कहा रहे हैं आप खudही कामेंट कर देंगे के हम कहां पर जा रहे हैं या अगया बॉर्ड जिस के समय बस जा रही है अब आप दोस्तों खुद सहब करके बता रहे हैं एक पड़ाच फोका से गॉजरेगी गुजरने के बाद अब आगे हैं हम सबसे पहली गंगानदी, बहुत पुड़ी गंगानदी है दोस्तों, और जल की स्पीड इतनी तेश ती यहाँ पे, कि देखने में बहुत जादा सोर तरावा जल कर रहा था, इतनी तेश जल चल रहा था यहाँ पे, यह देखो, आप सुदी देख सकते हैं, जल की स्पीड इतनी है, और ऐसे यह विलोग में हम बराबर बनाते रहेंगे, आप दोस्तों के लिए, आपका प्यार हमारे लिए बना रहना चाहिए, और वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को करें लाइब, और चैनल को करें सब्सक्राइब, मिलते हैं यह किसी ने विलोग में बाई बाई दोस्तों जाहिए